नमस्कार दोस्तों, मैं प्रियंका सिंह, आपका स्वागत है चुलबुली किचन में। आज सेम ऐसा ही मट्ठी बनाएंगे फ्रेंड्स। ये पतली वाली मट्ठी है फ्रेंड्स, ये चाय से खाते हैं, आप ऐसे भी खा सकते हैं। आज सेम बनाएंगे हलवाई वाला स्टाइल में। चलिए बनाना शुरू करते हैं। एक बड़ा सा बर्तन लेंगे, उसमें तीन कप मैदा डालेंगे। ये मैदा 250 ग्राम है। फ्रेंड्स, आपके घर कटोरी होगा तो कटोरी से भी आप अच्छी तरह से नाप सकते हैं। मीडियम साइज़ का कटोरी या थोड़ा बड़ा हो उससे आप नाप लीजिएगा। ये बेकिंग पाउडर है, हाफ चम्मच डालेंगे। ये नमक है, नमक मैदे में ऐड करेंगे, अपने स्वाद अकॉर्डिंग डाल लीजिएगा नमक। गोल मिर्च है, थोड़ा सा गोल मिर्च को दरदरा कूच लेना है, पाउडर नहीं डालना है फ्रेंड्स। हाफ चम्मच जीरा साबुत ऐड करेंगे मैदे में। हाफ चम्मच अजवाइन हाथ पे ले लेंगे और इसको हल्का सा ऐसे मसल के तब इसमें मैदे में ऐड करना है फ्रेंड्स। इससे इसका फ्लेवर बहुत बढ़िया आता है। अजवाइन इसलिए डालते हैं फ्रेंड्स कि जब भी मट्ठी बनाएंगे तो उसमें डालें तो मट्ठी खाने में डाइजेस्ट होता है। ये मंगरेल है, दो चुटकी मंगरेल है। ये कस्तूरी मेथी है, मैदे में ऐड करेंगे, इसको भी ऐसे रगड़ लेंगे, रगड़ के तब ऐड करेंगे। इसका फ्लेवर बहुत बढ़िया आता है कस्तूरी मेथी का। ये किनारा किनारा से क्या करेंगे, चम्मच से होल कर लेंगे यानी गड्ढा कर लेंगे। इसमें साठ एम एल घी ऐड करेंगे और पानी 80 एम एल ऐड करेंगे, यानी 60 एम एल आपको घी ऐड करना है और 80 एम एल पानी ऐड करना है। पानी कम बेस होगा तो बाद में डाल लेंगे, इससे ज़्यादा पानी आपको ऐड नहीं करना है। नहीं आपको अंदाज़ आ रहा है फ्रेंड्स तो क्या करें, एक कटोरी में पानी रख लें, थोड़ा थोड़ा करके डालें। ये ज़रूरी नहीं है कि एक बार ही पानी डालना, आप थोड़ा थोड़ा भी करके अच्छी तरह से एक टाइट डो बना सकते हैं। फ्रेंड्स, इसको सॉफ्ट नहीं गूंदना है। जो डो हम तैयार कर रहे हैं मट्ठी के लिए, इसका डो थोड़ा टाइट तैयार करेंगे। टाइट रहेगा डो तो मट्ठी बहुत परफेक्ट बनेगा। और हाथ पे एक बड़ा लोइया लेंगे, उसको ऐसे लंबा करना है, लंबा करके पीस में कट करना है, छोटा छोटा पीस करना है फ्रेंड्स। एक साइज का पीस सारा कट कर लेंगे। सारा पीस कट करके ऐसे रख लिया है। अब देखिए इसको कैसे मट्ठी बनाएंगे। आप इसको चाहें तो बेल के भी बना सकते हैं, लेकिन हम दूसरे तरीके से बना रहे हैं। जो ये कटा हुआ है, जो पीस कट किया हुआ है, उसी को हाथ पर दोनों रख के और ऐसे दबा लेना है, दबा के और ऐसे रख लेना है एक प्लेट पे।
देखिए फ्रेंड्स, ये सात आठ बन के रेडी हो गया है। अब चलिए छानने चलते हैं और बनाते रहेंगे और छानते रहेंगे। अगर आपका मट्ठी फूल रहा है फ्रेंड्स तो क्या करें, टूथपिक ले लें और लेके उसमें होल कर दें या फॉक ले लें, जो चम्मच है वो लेके उससे भी आप होल कर सकते हैं। उसके बाद आप कढ़ाई में ऐसे डाल लीजिए और डाल के फ्राई कर लीजिए। एक दो मट्ठी फूलता है, ज़्यादा नहीं फूलता है, लेकिन आप अगर उसे होल कर लेंगे तो आपका एक भी मट्ठी आपका फूलेगा नहीं, आपका मट्ठी बहुत परफेक्ट बनेगा। फॉक से भी अच्छी तरह से, जो फॉक चम्मच होता है उससे भी अच्छी तरह से आपका मट्ठी होल हो जाएगा। और देखिए फ्रेंड्स, एक बार में हमने कितना मट्ठी डाला हुआ है, ये सारा मट्ठी ब्राउन हो जाएगा। उसके बाद हम निकाल लेंगे। और पतली मट्ठी है फ्रेंड्स तो गैस का फ्लेम हाई ही रखेंगे, बस इतना ध्यान रखना है। मोटी वाली में गैस का फ्लेम लो रखते हैं, ये चीज़ का ध्यान रखिएगा। ये मट्ठी हमारा ब्राउन हो चुका है। अब ये सारा मट्ठी हम निकाल लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, सारा मट्ठी बन के रेडी हो चुका है। और एक दो मट्ठी देखिए, ये ऊपर का जो है दो, ये फूला हुआ है और बिल्कुल नहीं फूला हुआ, यही दो ही मट्ठी फूला हुआ है। अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। और देखिए फ्रेंड्स, ऐसा मट्ठी बनाइए और अपने फ्रेंड को खिलाइए। देखिए कितना परफेक्ट ये मट्ठी बना हुआ है, फूला है फिर भी बहुत क्रिस्पी बना हुआ है। और चाय के साथ खाने में तो बहुत मज़ा आता है, एक बार ज़रूर बनाइएगा। और अगले वीडियो में फिर आपसे मिलेंगे। बाय बाय दोस्तों।